हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन, उम्मीद करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मेरा बहुत ही स्पेशल काम है और बहुत ही थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा काम करने में। ठंडी का मौसम शुरू हो चुका है और ये सुबह का वक्त है, देख सकते हैं हम बाहर इधर धूप निकल चुका था तब हम निकले रेलिंग की तरफ। एक चिड़िया बैठी हुई है, ये मैना इसको बोलते हैं। ये थोड़ा अपाहिज भी पैर से है लेकिन काफ़ी ठंडी इसको लग चुकी है, इसलिए धूप में ये बैठी हुई थी। तो हम इधर से वीडियो इसको करने लगे और मेरे साइड में और लोग थी तो पकड़ने की कोशिश करने लगी, तो ये भी इधर उधर देख रही है, ये उड़ जाएगी क्योंकि इसको भी तो डर है अपने जान का कि कहीं पकड़ा न जाए। तो इधर हम चलते हैं अपना काम करने। ये सिंगल बेड का ये देख सकते हैं गद्दा है, दो गद्दा है, दो कलर में आपको देखने में लग रहा होगा। और इसे हमने चौकी पे फैलाया हुआ है, बिछाया हुआ है और चौकी के साइज ही हमको बनाना है। तो दो गद्दे से हम एक गद्दा डबल बेड का बनाने वाले हैं। तो अगर दो गद्दा ज्वाइंट करेंगे तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो इसको हम क्या करेंगे, एक को हाफ हम कट करेंगे। तो इस तरह से हम एक साइड में इसको काटेंगे और दूसरी साइड से इसको हम काट करके एक में से निकालेंगे, क्योंकि कपड़े का रुई का है ये, वैसे कोई स्पेशल सा रुई वाला नहीं है, जो कपड़ा से बनाया जाता है रुई, उसी का ये भरा हुआ है। तो इसको हम सबसे पहले खोल लेते हैं, कैंची से इसको काट लेंगे। तो हमने काट लिया है कैंची से, देख सकते हैं अलग-अलग कर लिया है। और ये हाफ से ज़्यादा हम इसको छोड़ दिए हैं और हाफ से थोड़ा कम काटे हुए हैं। और रुई इस साइड से जितना बचा हुआ था उसको निकालने के बाद हम ये काट लिए कपड़े को इस तरीके से कैंची से। तो घर पर आसान तरीके से हम बना लेते हैं और झटपट बन जाएगा। मेरे दिमाग में ये आइडिया आया कि अगर डबल जोड़ेंगे तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा और अगर ऐसे हम कर लेंगे तो अच्छा हो जाएगा। एक तकिया भी हमारा बन जाएगा। देख सकते हैं हम निकाल करके रुई को झोले में रख दिए हैं और इधर पड़ा हुआ है। तो आज यही हम काम कर रहे हैं। तो ये देख सकते हैं ज्वाइंट हम कर लिए हैं, इसको भी हम खोल दिए हैं दूसरे गद्दे को, और इसमें ये थोड़ा अलग दिख रहा है और काफ़ी अच्छा ये सेट हुआ है, देख सकते हैं। और दूसरे में उतना अच्छा सेट नहीं है, लेकिन अब हम इसको कुछ करने वाले नहीं हैं, सिर्फ ज्वाइंट ही करेंगे। तो काम चलाने के लिए तो अच्छा है, बेस्ट है ये ऑप्शन आइडिया, क्योंकि कितना टाइम लगता है वो भी आपको हम दिखाएंगे कि पूरा करने में हमको कितना टाइम लगा। तो दोनों साइड से पकड़ करके इस तरीके से हम नीचे से पहले सिल लेंगे। सुई धागा चलाने तो ऐसे आता ही है हमको, इसलिए बहुत आसान तरीके से हम इसको सिलने वाले हैं। तो नीचे से सिलने के बाद ऊपर से ज्वाइंट करेंगे। तो इस तरीके से देख सकते हैं हमने सिल लिया है नीचे से और ऊपर से फिर हम ज्वाइंट कर लेते हैं इस तरीके से। अगर एक ही कलर का होता तो बहुत ही अच्छा होता, लगता ही नहीं कि ये दो गद्दे से हमने बनाया हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, काम चलाना है तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये तो बेड पे ऐसे ही लगा रहेगा, ऊपर से चादर वगैरह <laughs> लगा देंगे। तो इस तरह से इसको भी हम दोनों तरफ से पकड़ के हम सिल लेते हैं और बहुत अच्छा ये सेट हो जाता है इस तरह से सिलने में। तो ये काफ़ी पुराना भी है, देख सकते हैं पुराना सा लग रहा है। तो ये दो गद्दा था और चौकी पे बिछाना मुश्किल था, एक तो ऐसे होता नहीं और दो दो बिछाते तो एक इधर गिरता एक उधर गिरता। तो हमने सोचा कि ज्वाइंट ही कर लेते हैं, अच्छा रहेगा, बेस्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम सिल लेते हैं। ऐसे गर्मी में हम बिस्तर ऐसे बिछा रहे थे, ये पतला पतला सा सिलवाए थे तो वही बिछा रहे थे, लेकिन ठंडी जब आ चुका है तो बिस्तर से तो गुजारा होना नहीं है। तो हमने ये आइडिया लगाया और ये सिल दिया। देख सकते हैं कितना अच्छा हमने ये डबल बेड का बना दिया है, बहुत अच्छा बना हुआ है, देख सकते हैं। इसको हम धूप में डाल देते और इधर हम चलते हैं ये आलू का पराठा बनाने। उबले हुए आलू को हमने ग्रेट कर लिया और एक कप गेहूं का आटा, इसमें थोड़ा सा अजवाइन, हल्दी पाउडर, जीरा काली मिर्च का पाउडर, रेड चिली पाउडर, नमक ऐड करते हैं, मिक्स करते हैं और पानी थोड़ा थोड़ा डाल करके बैटर तैयार कर लेते हैं। और इसमें हम डाल देंगे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद आलू और इसमें डाल देंगे हम धनिया पत्ता। पूरा मिक्स करने के बाद इसमें ऑयल लास्ट में डाल देते हैं। ये घुल चुका है, देख सकते हैं बैटर काफ़ी थिक है। तो ये हमारा एक कप आटा में दो कप पानी लगा और पैन को गरम कर लेते हैं। ऑयल डाल करके इस तरीके से फैला लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर इसको सेकेंगे, अलट पलट कर बहुत अच्छा टेस्टी हमारा नाश्ता बना है। आलू का झटपट नाश्ता बनकर रेडी है। और इधर शाम हो चुकी है और हम चलते हैं गद्दा को रख लेते हैं। तो ये रेलिंग है, उसको हम सीढ़ी के पास दीवार है छोटा सा, इसको हम पोंछ लेते हैं, यहीं ला करके हम गद्दे को रखेंगे। तो इस पे थोड़ा धूल जमा हुआ था, ऐसे धूल हो ही जाता है। तो हम जा रहे हैं छत पे, देख रहे हैं काफ़ी शाम हो गई है और सारे कपड़े सभी लोग उठा लिए हैं, एक मेरा ही बचा हुआ है गद्दा। तो और ऐसे छोड़ देंगे तो पूरा भीग जाएगा, इस वजह से हम फिर इसको ले जाते हैं और इसको हम रख देंगे। फिर सुबह में इसको धूप निकलने के बाद इसको फिर से डालेंगे, क्योंकि अभी काफ़ी कम धूप हो रही है, धूप भी अच्छा नहीं है। वैसे धूप से इसमें अच्छा स्मेल आता है, जैसे धूप अगर इसको रखेंगे धूप में तो। तो इस तरह से देख सकते हैं हमारा दो कलर कैसे लग रहा है, एक थोड़ा मोटा है, एक साइड का थोड़ा पतला सा है, देखने में ही आपको लग रहा होगा। तो इसको हम मोड़ लेते हैं। कैसा लगा हमारा ये आइडिया ये गद्दा बनाने का? तो वैसे एक मोबाइल से हम ये पकड़े हुए हैं मोबाइल को, इस वजह से हम पूरा नहीं दिखा पा रहे हैं। तो इसको हम रख लेते हैं। अगर गद्दा काफ़ी बड़ा हो तो छोटा भी किया जा सकता है, खोल करके निकालने के बाद सिल दें। तो इस तरह से हमने रख दिया है। अब हमको भूख लगी हुई है, चलते हैं हम नाश्ता करने। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें मेरे चैनल को। और इधर देख सकते हैं बगल में स्टोर रूम है, तो इसमें काफ़ी धूल मिट्टी था तो इसमें हम अंदर नहीं रखे और बाहर ही रखे हुए हैं।
तो ऊपर से हम फिर उठा करके डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये पोछा भी हमने स्वेटर का ही बना हुआ था पोंछने के लिए।